Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आज के इस वीडियो में हम उत्तराखंड के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके आगामी Kanishth sahayak के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो आप सभी लोग हमारे इस वीडियो में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप कोई ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में शासन करने वाली पहली राजनीतिक शक्ति कौन सी थी? तो देखिए, उत्तराखंड में शासन करने वाली पहली राजनीतिक शक्ति थी कुणिंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था अमोघ भूति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्रेश्वर प्रकार का सिक्का किसने जारी किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छत्रेश्वर प्रकार का सिक्का जारी किया था कुणिंद राजवंश ने। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के नाग राजवंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो देखिए, उत्तराखंड राज्य के नाग राजवंश का सबसे शक्तिशाली शासक था गणपति नाग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पौरव राजवंश को चीनी यात्रियों ने क्या नाम दिया? तो देखिए, पौरव राजवंश को चीनी यात्रियों ने पोली की मोपोलो नाम दिया था। अगला क्वेश्चन है, पर्वताकार राजवंश की राजधानी कहाँ थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पर्वताकार राजवंश की राजधानी थी ब्रह्मपुर में। अगला क्वेश्चन है, पौरव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो देखिए, पौरव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था अग्निवर्मन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पौरव राजवंशी शासकों के कुल देवता कौन थे? तो देखिए, पौरव राजवंशी शासकों के कुल देवता थे वरुणेश्वर स्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस राजवंश को उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है? तो देखिए, उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है कत्यूरी राजवंश को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्तिकेयपुर वंश का संस्थापक कौन था? कार्तिकेयपुर राजवंश का संस्थापक था वसंत देव। अगला क्वेश्चन देखें, कार्तिकेयपुर राजवंश की जानकारी के प्रमुख स्रोत क्या हैं? तो देखिए, कार्तिकेयपुर राजवंश की जानकारी के प्रमुख स्रोत हैं बागेश्वर शिलालेख, पांडुकेश्वर शिलालेख और बैजनाथ शिलालेख। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कार्तिकेयपुर राजवंशी नरेशों के कुल तीन परिवारों में कितने शासकों का उल्लेख मिलता है? तो कार्तिकेयपुर राजवंशी नरेशों के कुल तीन परिवारों में चौदह शासकों का उल्लेख मिलता है। अगला क्वेश्चन है, कार्तिकेयपुर से कत्यूरी शासकों की राजधानी कहाँ स्थानांतरित हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कार्तिकेयपुर से कत्यूरी शासकों की राजधानी स्थानांतरित हुई थी बैजनाथ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कार्तिकेयपुर के राजा स्वयं को किस वंश का मानते थे? तो देखिए, कार्तिकेयपुर के राजा स्वयं को भारतवंशी मानते थे। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी शासकों की राजभाषा क्या थी? तो कत्यूरी शासकों की राजभाषा थी संस्कृत। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कत्यूरी शासकों की लोक भाषा क्या थी? तो देखिए, इनकी लोक भाषा थी पाली भाषा। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी राज्य क्या कहलाता था? कत्यूरी राज्य कहलाता था धर्म राज्य। अगला क्वेश्चन है, बैजनाथ मंदिर के निर्माण में किस शासक ने सहयोग किया? तो बैजनाथ मंदिर में सहयोग किया था किस शासक ने? ललित पुत्र भूदेव ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कत्यूरी काल में प्रांतों की संख्या कितनी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, कत्यूरी काल में प्रांतों की संख्या थी आठ। अगला क्वेश्चन है, कत्यूरी काल में कितने प्रकार के मंदिरों का उल्लेख मिलता है? कत्यूरी काल में दो प्रकार के मंदिरों का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कत्यूरी कालीन शासक मुख्यतः किसके उपासक थे? तो देखिए, कत्यूरी कालीन जो शासक थे ये शिव के उपासक थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पंवार वंश का संस्थापक कौन था? देखिए, पंवार वंश का संस्थापक था कनकपाल। अगला क्वेश्चन है, बैकेट वंशावली के अनुसार पंवार वंश में कुल कितने शासक हुए थे? बैकेट वंशावली के अनुसार पंवार वंश में साठ शासक हुए थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उस पंवार वंशी शासक का नाम बताएँ जिसने सर्वप्रथम शाह की उपाधि लगाई। तो देखिए, उस पंवार वंशी शासक का नाम बताना है जिसने सर्वप्रथम शाह की उपाधि लगानी प्रारंभ की। तो ये पंवार वंशी शासक थे बलभद्र शाह। अगला क्वेश्चन है, पंवार वंशी शासकों को शाह की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पंवार वंशी शासकों को शाह की उपाधि प्रदान की लोधियों ने। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल का संस्थापक कौन था? तो देखिए, गढ़वाल का संस्थापक कौन था? अजय पाल। अगला क्वेश्चन है, पंवार वंश की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? पंवार वंश की प्रारंभिक राजधानी थी चांदपुर गढ़ में। अगला क्वेश्चन है, पंवार वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? देखिए, पंवार वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था अजय पाल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल का वह राजा जो मुगल सम्राट अकबर के समकालीन था। तो देखिए, ये राजा था मानशाह, जो कि मुगल सम्राट अकबर के समकालीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कवि भरत किसका दरबारी कवि था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए, कवि भरत जो था ये मानशाह का दरबारी कवि था और मानोदय काव्य की रचना की गई थी कवि भरत के द्वारा। इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे, किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जैसुएट पादरी किसके काल में पंवार वंश में आया था? तो देखिए जैसुएट पादरी जो था ये शाम शाह के काल में पंवार वंश में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल के गढ़वाल के महान सेना नायक माधो सिंह भंडारी किसकी आर्मी के चीफ कमांडर थे? तो देखिए गढ़वाल के महान सेना नायक माधो सिंह भंडारी ये महीपति शाह की आर्मी के चीफ कमांडर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गढ़वाली क्षेत्र में नाग काठी रानी के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो देखिए गढ़वाली क्षेत्र में नाग काठी रानी के नाम से प्रसिद्ध है रानी कर्णावती। अगला क्वेश्चन है, कांगड़ा के फौजदार नवाजत खां का गढ़वाल क्षेत्र में आक्रमण किसके काल में हुआ था? देखिए कांगड़ा के फौजदार नवाजत खां का गढ़वाल क्षेत्र में आक्रमण हुआ था पृथ्वीपति शाह के समय। अगला क्वेश्चन है, मुगल शहजादा दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह ने किसके दरबार में शरण ली थी? तो देखिए मुगल शहजादा दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह ने पृथ्वीपति शाह के दरबार में शरण ली थी। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली से आए श्याम दास व हरदास किसके दरबार के चित्रकार थे? तो देखिए दिल्ली से आए श्याम दास व हरदास ये पृथ्वीपति शाह के दरबार के चित्रकार थे। अगला क्वेश्चन है, भंगाणी का युद्ध कब हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भंगाणी का युद्ध हुआ था आपके सोलह सौ पिचासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भंगाणी का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? तो देखिए भंगाणी का जो युद्ध था ये हुआ था सिरमौर नरेश मेदिनी प्रकाश एवं गुरु गोविंद सिंह की संयुक्त सेना एवं फतेह शाह के बीच। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल का वह शासक जिसकी राज्यसभा में नवरत्न थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो गढ़वाल का वह शासक था फतेह पति शाह जिसकी राज्यसभा में नवरत्न थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल का वह शासक जो छत्रपति शिवाजी को अपना आदर्श मानता था, तो ये शासक था फतेह शाह। कुमाऊं का शासक कल्याण चंद तृतीय किस गढ़वाल नरेश के समकालीन था? तो देखिए कुमाऊं का शासक कल्याण चंद तृतीय ये प्रदीप शाह के समकालीन था। अगला क्वेश्चन है, बग्वाली पोखर की लड़ाई कब हुई थी? देखिए बग्वाली पोखर की लड़ाई सत्रह सौ उनासी ईस्वी में लड़ी गई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बग्वाली पोखर की लड़ाई में कौन पराजित हुआ था? तो बग्वाली पोखर की लड़ाई में पराजित हुए थे मोहन चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल का एकमात्र शासक जो उत्तराखंड यानी कि कुमाऊं और गढ़वाल का शासक बना, तो ये कौन सा एकमात्र शासक था? ये था प्रद्युम्न शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रद्युम्न चंद की कुमाऊं राज की तिथि क्या थी? तो देखिए प्रद्युम्न चंद ने कुमाऊं और गढ़वाल दोनों पर शासन किया था प्रद्युम्न शाह ने, इसलिए प्रद्युम्न शाह को प्रद्युम्न चंद भी कहा जाता है। तो प्रद्युम्न शाह की कुमाऊं राज की जो तिथि थी ये सत्रह सौ उनासी से लेकर सत्रह सौ छियासी तक थी, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पंवार वंश का सर्वाधिक भयंकर भूकंप किस वर्ष आया था? पंवार वंश का सर्वाधिक भयंकर भूकंप आया था वर्ष 1803 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, खुड़बुड़ा का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था गोरखा और गढ़वाल नरेशों के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, खुड़बुड़ा का युद्ध कब हुआ था? खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था अठारह ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अखंड गढ़वाल का अंतिम राजा कौन था? देखिए अखंड गढ़वाल का अंतिम राजा था प्रद्युम्न शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी रियासत के अंतर्गत अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत के लिए किसे जाना जाता है? टिहरी रियासत के अंतर्गत अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत के लिए जाना जाता है प्रताप शाह को। अगला क्वेश्चन है, टिहरी रियासत के अंतर्गत राजमाता गुलेरिया किसकी संरक्षिका थी? तो टिहरी रियासत के अंतर्गत राजमाता गुलेरिया संरक्षिका थी किस किसकी? कीर्ति शाह की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टिहरी रियासत के अंतर्गत किसानों के लिए बैंक ऑफ गढ़वाल की स्थापना किसने की थी? तो देखिए टिहरी रियासत के अंतर्गत किसानों के लिए बैंक ऑफ गढ़वाल की स्थापना की कीर्ति शाह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ब्रिटिश सरकार के द्वारा सर की उपाधि किस टिहरी नरेश को दी गई थी? ब्रिटिश सरकार द्वारा सर की उपाधि दी गई थी कीर्ति शाह को। अगला है, टिहरी का रवाई कांड कब घटित हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए रवाई कांड घटित हुआ था तीस मई 1930 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन है, श्रीदेव सुमन कितने दिन की भूख हड़ताल के बाद शहीद हुए? तो देखिए श्रीदेव सुमन चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद शहीद हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, टिहरी राज्य प्रजामंडल का गठन कहाँ हुआ था? टिहरी राज्य प्रजामंडल का गठन हुआ था देहरादून में। अगला क्वेश्चन है, टिहरी रियासत के अंतर्गत सुदर्शन शाह कौन से नंबर के राजा थे? तो देखिए टिहरी रियासत के अंतर्गत सुदर्शन शाह पचपनवें नंबर के राजा थे। अगला क्वेश्चन है, टिहरी राज्य का विलय भारत संघ में कब हुआ? तो देखिए टिहरी राज्य का विलय कर दिया गया भारतीय संघ में और कब किया गया? एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। अगला क्वेश्चन है, विलय के पश्चात टिहरी संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला बना? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए विलय के पश्चात टिहरी संयुक्त प्रांत का संयुक्त प्रांत यानी उत्तर प्रदेश का पचासवां जिला बना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बोलांदा बद्रीनाथ किन शासकों को बोला जाता है? तो देखिए बोलांदा बद्रीनाथ नहीं, बोलांदा बद्रीश बोला जाता है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। बोलांदा बद्रीश किन शासकों को बोला जाता है? तो देखिए बोलांदा बद्रीश बोला जाता है गढ़वाल शासकों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, गढ़ राज्य में सबसे बड़ी प्रशासनिक इकाई कौन सी थी? तो देखिए गढ़ राज्य में सबसे बड़ी प्रशासनिक इकाई थी मंडल। अगला क्वेश्चन है, उत्तर पंवार काल में मंडल के सैनिक पदाधिकारी को क्या कहते थे? तो देखिए उत्तर पंवार काल में मंडल के सैनिक पदाधिकारी को फौजदार कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, पंवार काल में देव मंदिरों को प्रदत्त भूमि क्या कहलाती थी? पंवार काल में देव मंदिरों को प्रदत्त भूमि कहलाती थी अग्रहार। अगला क्वेश्चन है, पंवार लेखों में सिरती क्या है? देखिए पंवार लेखों में सिरती जो है ये एक भूमि कर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पंवार राज्य में भूमि नाप की सबसे बड़ी इकाई क्या थी? पंवार राज्य में भूमि माप की सबसे बड़ी इकाई को कहा जाता था जूला, ये आपको याद रखना है। पंवार राज्य में सबसे पहले ताम्र मुद्रा किसने जारी की? तो देखिए पंवार राज्य में सबसे पहले ताम्र मुद्राएं जारी की गई लखन देव के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, पंवार शासकों की शाही टकसाल कहाँ अवस्थित थी? तो देखिए पंवार शासकों की शाही टकसाल थी श्रीनगर में। अगला क्वेश्चन है, टका और तिमाशी नामक सिक्कों का प्रचलन किस के काल तक था? तो देखिए टका और तिमासी नामक जो सिक्के थे इनका प्रचलन ये पवार काल तक था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल क्षेत्र में छोटी नंदा राजात यात्रा प्रतिवर्ष कहाँ से आयोजित की जाती है? तो देखिए गढ़वाल क्षेत्र में छोटी नंदा राजात यात्रा प्रतिवर्ष, यानी कि नंदा राजात यात्रा आपने पढ़ी है कि 12 वर्ष में एक बार आयोजित की जाती है, लेकिन ये कौन सी नंदा राजात यात्रा है? छोटी नंदा राजात यात्रा, जो कि हर वर्ष आयोजित की जाती है और किस गांव से? कुरुण गांव से, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, गढ़ राज्य की भाषा क्या थी? गढ़ राज्य की भाषा थी गढ़वाली भाषा। अगला क्वेश्चन है, पवार राजवंश के समस्त ताम्रपत्र एवं शासनादेश किस भाषा में होते थे? देखिए पवार राजवंश के समस्त ताम्रपत्र एवं शासनादेश होते थे संस्कृत भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुदर्शन शाह द्वारा सभासार ग्रंथ की रचना किस विधा में की गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुदर्शन शाह द्वारा सभासार ग्रंथ की रचना की गई और किस विधा में? पद्य विधा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गढ़वाल चित्र शैली का महान चित्रकार कौन था? गढ़वाल चित्र शैली का महान चित्रकार था मौलाराम। अगला क्वेश्चन है, मौलाराम आर्ट गैलरी कहाँ पर स्थित है? तो देखिए मौलाराम आर्ट गैलरी ये कहाँ पर? श्रीनगर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मौलाराम के चित्रों को दुनिया के सामने परिचय किसने कराया था? तो मौलाराम के चित्रों को दुनिया के सामने परिचय सबसे पहले बैरिस्टर मुकुंदीलाल ने कराया था। अगला क्वेश्चन है, ढोल सागर के एकमात्र प्रणेता कौन है? ढोल सागर के एकमात्र प्रणेता हैं उत्तम दास। अगला क्वेश्चन है, चंद वंश का संस्थापक कौन था? तो देखिए चंद वंश का संस्थापक कौन था? सोमचंद था, आप सभी को पता है और ये क्वेश्चन आयोग के द्वारा पहले पूछा जा चुका है, इसको आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कुमाऊं का पहला रेशम का कारखाना किसके काल में लगा? तो देखिए कुमाऊं का पहला रेशम का जो कारखाना था ये पूर्णचंद के काल में लगा। अगला क्वेश्चन है, चंदवंशी शासक ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि किसने दी थी? चंदवंशी शासक ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि दी थी किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्मोड़ा का मल्ला महल का किला किसके द्वारा बनवाया गया था? तो देखिए मल्ला महल किला जो कि अल्मोड़ा में स्थित है ये बनवाया गया था रुद्रचंद के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसके द्वारा किया गया? बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किया गया लक्ष्मीचंद के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, बाज बहादुर चंद किसके समकालीन था? बाज बहादुर चंद समकालीन था शाहजहां के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी किसे कहा जाता है? देखिए गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी कहा जाता है तीलू रौतेली को। अगला क्वेश्चन है, तीलू रौतेली के पिता का नाम क्या था? तीलू रौतेली के पिता का नाम था सुनपत सौका। अगला क्वेश्चन है, तीलू रौतेली की भव्य प्रतिमा कहाँ है? तीलू रौतेली की भव्य प्रतिमा है बीरोखाल पौड़ी गढ़वाल में। अगला क्वेश्चन है, नंदा देवी की स्वर्ण प्रतिमा अल्मोड़ा की नंदा देवी मंदिर में किसने स्थापित की? तो देखिए नंदा देवी की जो स्वर्ण प्रतिमा है ये अल्मोड़ा के नंदा देवी मंदिर में स्थापित की थी किसने? ज्ञानचंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं का स्वर्ण काल किसके काल को कहा जाता है? कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है जगत चंद के काल को। अगला क्वेश्चन है, चंद काल का मोहम्मद बिन तुगलक किसे कहा जाता है? तो देखिए चंद काल का मोहम्मद बिन तुगलक कहा जाता है किसे? देवी चंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चंद वंश का विक्रमादित्य बनने की लालसा कौन रखता था? तो देखिए चंद वंश का विक्रमादित्य बनने की लालसा रखता था देवी चंद, और विक्रमादित्य बनने के चक्कर में काफ़ी धन भी बर्बाद किया था देवी चंद ने। और जो चंद वंश का अवनति काल है वो देवी चंद के समय से ही स्टार्ट होता है, यानी कि समाप्त हो जाता है देवी चंद के बाद चंद वंश का अवनति जो काल हो जाता है वो शुरू हो जाता है। ये आपको याद रखना है। अगला देखेंगे कुमाऊं में रोहिला आक्रमण किसके काल में हुए? तो देखिए कुमाऊं में रोहिला आक्रमण हुआ था कल्याण चंद के समय। अगला क्वेश्चन है कुमाऊं में रोहिला आक्रमण कब हुए? कुमाऊं में रोहिला आक्रमण हुए 1743 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है कुमाऊं का पहला शासक जो दिल्ली के सुल्तान से मिलने गया था, तो देखिए कुमाऊं का ये पहला शासक था गरुड़ ज्ञानचंद, जो कि दिल्ली के सुल्तान से मिलने गया। अगला क्वेश्चन है चंद वंश की राजकीय भाषा क्या थी? चंद वंश की राजकीय भाषा थी संस्कृत। अगला क्वेश्चन है राजबुंगा का किला किसने बनवाया था? तो देखिए राजबुंगा किला जो कि किस जनपद में स्थित है? चंपावत में स्थित है और यह किला सोमचंद ने बनवाया था। अगला क्वेश्चन है चंद प्रशासन की सबसे बड़ी प्रशासनिक इकाई क्या थी? देखिए चंद प्रशासन में सबसे बड़ी प्रशासनिक इकाई को कहा जाता था मंडल। अगला क्वेश्चन है चंद प्रशासन में सैनिक मामलों की सुनवाई के लिए कौन सी कचहरी होती थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए चंद प्रशासन में सैनिक मामलों की सुनवाई के लिए बिस्टाली नामक कचहरी होती थी। अगला क्वेश्चन है द्विज श्रेष्ठ किन्हें कहा जाता है? देखिए द्विज श्रेष्ठ कहा जाता है कुणिंद शासक को। अगला क्वेश्चन है पशु चारकों का देवता किसे कहा जाता है? एड़ी देवता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंदकाल में कुमाऊं के मंदिर किस शैली पर आधारित थे? तो देखिए चंदकाल में कुमाऊं के जो मंदिर थे ये कत्यूर शैली पर आधारित थे। अगला है आपका एक हथिया देवाल की बनावट की तुलना किससे की जाती है? एक हथिया देवाल के बनावट की तुलना की जाती है एलोरा के कैलाश मंदिर से। आप कमेंट करके बताइएगा एक हथिया देवाल ये किस जनपद में स्थित है उत्तराखंड राज्य के। अगला क्वेश्चन है चंद राज्य काल में वंशानुगत पद कौन सा था? चंद राज्य काल में वंशानुगत पद था प्रधान का। अगला क्वेश्चन है चंद राज्य काल में सोना कहाँ से प्राप्त किया जाता था? देखिए चंद्र राज्य काल में सोना पनार नदी से प्राप्त किया जाता था। अगला क्वेश्चन है परमार वंश का आदि पुरुष किसे कहा जाता है? परमार वंश का आदि पुरुष कहा जाता है कनक पाल को। अगला क्वेश्चन है कुमाऊं में गोरखा शासन कब स्थापित हुआ था? तो देखिए कुमाऊं पर गोरखा शासन स्थापित हुआ 1790 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है कुमाऊं में गोरखा आक्रमणकारी कौन थे? तो देखिए हस्ती दल चौतरिया, अमर सिंह थापा और शूरवीर थापा ये कुमाऊं में गोरखा आक्रमणकारी थे। अगला क्वेश्चन है कुमाऊं में गोरखा आक्रमण के समय कुमाऊं का राजा कौन था? कुमाऊं में गोरखा आक्रमण के समय कुमाऊं का राजा था महेंद्र चंद। इसको आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में गोरखा आक्रमण के समय नेपाल का राजा कौन था? तो कुमाऊं में गोरखा आक्रमण के समय नेपाल का राजा था रण बहादुर शाह। अगला क्वेश्चन है, गोरखा सेनापति कुमाऊं गोरखा सेनापति कुमाऊं में क्या कहलाते थे? गोरखा सेनापति कुमाऊं में कहलाते थे सुब्बा। अगला क्वेश्चन है, गोरखा शासन उत्तराखंड में किस नाम से जाना जाता था? गोरखा शासन उत्तराखंड में जाना जाता था गोरख्याली नाम से। अगला क्वेश्चन है, श्रीनगर की संधि कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, श्रीनगर संधि हुई थी वर्ष सत्रह सौ बयानबे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गोरखाओं ने गढ़वाल पर पुनः आक्रमण कब किया? तो देखिए, गोरखाओं ने गढ़वाल पर पुनः आक्रमण किया था वर्ष 1803 ईस्वी में। खुड़बुड़ा नामक जगह कहाँ स्थित है? तो देखिए, खुड़बुड़ा नामक जगह स्थित है कहाँ पर? देहरादून में। अगला क्वेश्चन है, प्रद्युम्न शाह वीरगति को कब प्राप्त हुए? प्रद्युम्न शाह वीर वीरगति को प्राप्त हुए 1804 ईस्वी में खुड़बुड़ा के मैदान में हुए निर्णायक युद्ध में प्रद्युम्न शाह वीरगति को प्राप्त हो गए थे। अगला क्वेश्चन है, गोरखाओं की न्याय प्रणाली किस पर आधारित थी? तो देखिए, गोरखाओं की जो न्याय प्रणाली थी ये दिव्य विधान पर आधारित थी। अगला क्वेश्चन है, गोरखाओं में न्यायाधीश क्या कहलाता था? गोरखाओं में न्यायाधीश कहलाता क्या कहलाता था? विचारी कहलाता था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गोरखा सेना में कार्यरत सैनिकों को क्या कहते थे? तो देखिए, गोरखा सेना में कार्यरत जो सैनिक होते थे इनको कहा जाता था जागरिया। अगला क्वेश्चन है, छत्तीस रकम बत्तीस कलम व्यवस्था का उन्मूलन किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, छत्तीस रकम बत्तीस कलम जो व्यवस्था थी, इस व्यवस्था का उन्मूलन किसने किया था? गोरखा ने किया था। गोरखाओं ने इस व्यवस्था का उन्मूलन किया था। अगला क्वेश्चन है आपका, पुगाड़ी क्या है? तो देखिए, पुगाड़ी जो है ये एक भूमि कर था। अगला क्वेश्चन है, गोरखा शासन के अंतर्गत पगड़ी, तिमरी, सलामी एवं दस्तूर क्या थे? तो ये सभी कर यानी कि टैक्स थे, इनको आपको याद रखना है। गोरखा शासनकाल में पगड़ी, तिमरी, सलामी एवं दस्तूर सभी टैक्स यानी कर थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला है आपका, गोरखा शासन के अंतर्गत राज कर्मचारियों से लगान के बाबत पूछने पर लिया जाने वाला कर कौन सा था? तो देखिए, गोरखा शासन के अंतर्गत राज कर्मचारियों से लगान के बाबत पूछने पर लिया जाने वाला कर था जानिया सुनिया नामक कर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गोरखाओं का प्रमुख त्योहार क्या था? तो देखिए, गोरखाओं का प्रमुख त्योहार था दसाई नामक त्योहार। अगला क्वेश्चन है, खलंगा का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? खलंगा का जो युद्ध हुआ था ये गोरखा और अंग्रेजों के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, संगौली की संधि कब हुई थी? संगौली की संधि हुई थी अप्रैल 1815 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गोरखा काल में ब्राह्मणों पर लगा नया टैक्स कौन सा था? तो देखिए, गोरखा काल में ब्राह्मणों पर लगा नया टैक्स यानी कर था कुशही नामक कर। अगला क्वेश्चन है, कप्तान हेरसी ने कुमाऊं का अलवारी किसे कहा? तो देखिए, कप्तान हेरसी ने कुमाऊं का अलवारी कहा था हर्षदेव जोशी को। अगला क्वेश्चन है, देहरादून में हुए अंग्रेज गोरखा आक्रमण में अंग्रेज सेना का प्रमुख कौन था? तो देखिए, देहरादून में हुए अंग्रेज गोरखा आक्रमण में अंग्रेजी सेना का प्रमुख था मेजर जनरल जिलेस्पी। अगला क्वेश्चन है, नेपाल सरकार द्वारा संगौली की संधि की पुष्टि कब की गई थी? तो देखिए, नेपाल सरकार द्वारा संगौली की संधि की पुष्टि की गई 1816 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में गोरखा शासन कब से कब तक रहा? कुमाऊं में गोरखा शासन 1790 से लेकर 1815 ईस्वी तक रहा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल में गोरखा शासन कब से कब तक रहा? तो गढ़वाल में गोरखा शासन रहा 1804 से लेकर 1815 ईस्वी तक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संपूर्ण उत्तराखंड में गोरखा शासन कब से कब तक रहा? संपूर्ण उत्तराखंड में जो गोरखा शासन है ये वर्ष 1804 से लेकर 1815 ईस्वी तक रहा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ब्रिटिश शासन उत्तराखंड में कब से कब तक रहा? तो ब्रिटिश शासन रहा 1815 से 1947 तक। अगला क्वेश्चन है आपका, अंग्रेजी शासन व्यवस्था के अंतर्गत प्रथम कुमाऊं कमिश्नर कौन हुआ? तो देखिए, अंग्रेजी शासन व्यवस्था के अंतर्गत प्रथम कुमाऊं कमिश्नर हुआ एडवर्ड गार्डनर। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में वन पंचायत का गठन कब हुआ? देखिए, उत्तराखंड राज्य में वन पंचायत का गठन हुआ वर्ष 1931 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा अखबार की स्थापना कब की गई? देखिए, अल्मोड़ा अखबार की स्थापना हुई वर्ष 1871 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में प्रथम डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब हुई? अल्मोड़ा में प्रथम डिबेटिंग क्लब की स्थापना हुई थी 1870 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कौन था? तो देखिए, उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कालू मेहरा थे। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कुमाऊं कमिश्नर कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कुमाऊं का कमिश्नर था सर हेनरी रैमजे, इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किंग ऑफ कुमाऊं किसे कहा जाता था? तो देखिए, किंग ऑफ कुमाऊं कहा जाता था सर हेनरी रैमजे को। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में ब्रिटिश औपनिवेश काल का स्वर्ण युग किसके काल को कहते हैं? तो उत्तराखंड में ब्रिटिश औपनिवेशिक काल का स्वर्ण युग कहा जाता है सर हेनरी रैमजे के काल को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रुड़की कॉलेज की नींव कब रखी गई थी? तो देखिए, रुड़की कॉलेज जो था इसकी नींव वर्ष अठारह सौ सैंतालीस में रखी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काठगोदाम से नैनीताल सड़क मार्ग का निर्माण कब किया गया? काठगोदाम से नैनीताल सड़क मार्ग का निर्माण किया गया वर्ष 1880 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, पहली बार हल्द्वानी ट्रेन कब पहुंची? तो देखिए, पहली बार हल्द्वानी पहुँची ट्रेन कब? वर्ष अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, देहरादून रेलवे स्टेशन का निर्माण कब हुआ? देहरादून रेलवे स्टेशन का निर्माण हुआ वर्ष 1900 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, दयानंद सरस्वती देहरादून कब पधारे? दयानंद सरस्वती देहरादून पधारे थे कब? अठारह सौ सतानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं परिषद का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो देखिए, कुमाऊं परिषद का प्रथम जो अधिवेशन हुआ था ये अल्मोड़ा में हुआ था। किस वर्ष हुआ? वर्ष 1917 ईस्वी में। कुमाऊं परिषद का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? वर्ष 1917 ईस्वी में अल्मोड़ा में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं परिषद के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? कुमाऊं परिषद के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की गई जयदत्त जोशी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कुमाऊं परिषद का विलय कांग्रेस में कब किया गया? तो देखिए, कुमाऊं परिषद का विलय कर दिया गया किसमें? कांग्रेस में। और कब किया गया ये बताना है। तो देखिए, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वर्ष 1926 ईस्वी में। कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय वर्ष 1926 ईस्वी में किया गया। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं परिषद की भांति गढ़वाल परिषद का गठन एवं सम्मेलन श्रीनगर में कब हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कुमाऊं परिषद की ही भांति गढ़वाल परिषद का गठन एवं सम्मेलन कहाँ पर हुआ? श्रीनगर में हुआ। और कब हुआ? वर्ष 1919 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी अल्मोड़ा कब आए? गांधी जी अल्मोड़ा आए वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी सर्वप्रथम देहरादून कब पहुँचे थे? गांधी जी सर्वप्रथम देहरादून पहुँचे वर्ष 1916 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं परिषद का कौन सा अधिवेशन काशीपुर में हुआ था? तो देखिए, कुमाऊं परिषद का चौथा अधिवेशन हुआ था कहाँ पर? काशीपुर में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ब्रिटिश कालीन स्वतंत्रता सेनानियों में सन 1921 ईस्वी में सर्वप्रथम किस स्वतंत्रता सेनानी की गिरफ्तारी हुई थी? तो देखिए, ब्रिटिश कालीन स्वतंत्रता सेनानियों में सन 1921 ईस्वी में सर्वप्रथम यानी कि सबसे पहले मोहन सिंह मेहता की गिरफ्तारी हुई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सन 1919 ईस्वी में अमृतसर के रॉलेट एक्ट के विरोध में हुए कांग्रेस अधिवेशन में भाग लेने वाले प्रमुख नेता कौन थे? तो 1919 ईस्वी के अमृतसर में रॉलेट एक्ट के विरोध में जो अधिवेशन हुआ था इसमें भाग लिया था बैरिस्टर मुकुंदीलाल और अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा ने। अगला क्वेश्चन है, पेशावर कांड के हीरो यानी कि नायक कौन थे? तो देखिए, पेशावर कांड के नायक थे वीरचंद सिंह गढ़वाली। अगला क्वेश्चन है, पेशावर कांड कब हुआ था? पेशावर कांड घटित हुआ था 30 अप्रैल 1930 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल राइफल के वीरचंद सिंह गढ़वाली की रेजिमेंट का नाम क्या था? तो देखिए, इनकी रेजिमेंट का नाम था दो बट्टा अठारह गढ़वाल राइफल्स। अगला क्वेश्चन है, वीरचंद सिंह गढ़वाली को गोली चलाने के ऑर्डर किस अंग्रेजी अधिकारी द्वारा दिए गए? वीरचंद सिंह गढ़वाली को गोली चलाने का ऑर्डर दिया गया कैप्टन रिकेट के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अमर शहीद वीर केशी चंद कब शहीद हुए? तो देखिए, अमर शहीद वीर केशी चंद शहीद हुए थे 3 मई 1942 ईस्वी को।
अगला क्वेश्चन है, गांधी जी की दांडी यात्रा में किस उत्तराखंडी ने प्रतिभाग किया? तो देखिए, उत्तराखंड से प्रतिभाग किया था दांडी यात्रा में ज्योतिराम कांडपाल, भैरवदत्त जोशी और गोरखा वीर खड़ग बहादुर ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखेंगे, उद्योग मंदिर आश्रम कहाँ स्थित है? उद्योग मंदिर आश्रम स्थित है देघाट अल्मोड़ा में। अगला देखेंगे, कौसानी के पास चनौदा स्थित गांधी आश्रम की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो कौसानी के पास स्थित चनौदा में गांधी आश्रम की स्थापना शांतिलाल त्रिवेदी द्वारा की गई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में महिला सत्याग्रहियों की पहली गिरफ्तारी किसकी थी? तो देखिए, उत्तराखंड में महिला सत्याग्रहियों में से पहली गिरफ्तारी किसकी थी? कुंती देवी की। अगला क्वेश्चन है, गडोदिया स्टोर डकैती कांड से संबंधित कौन था? तो देखिए, गडोदिया स्टोर डकैती कांड से संबंधित थे भवानी सिंह। अगला क्वेश्चन है, लाला लाजपत राय का नैनीताल आगमन कब हुआ था? लाला लाजपत राय का नैनीताल आगमन हुआ था वर्ष 1930 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में टमटा सुधारणी सभा का जन्म कब हुआ? तो देखिए, कुमाऊं में टमटा सुधारणी सभा का जन्म हुआ था वर्ष 1905 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमटा सुधारणी सभा का नाम सरकार सभा में रूपांतरण कब किया गया? तो देखिए, टमटा सुधारणी सभा का नाम सरकार सभा में रूपांतरण कब किया गया था? 1913 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, डोला पालकी आंदोलन किससे संबंधित था? तो डोला पालकी जो आंदोलन था ये संबंधित था जयानंद भारती से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखेंगे आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गढ़वाल जागृत संघ की स्थापना कब हुई थी? गढ़वाल जागृत संघ जो है इसकी स्थापना की गई थी वर्ष 1932 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1932 ईस्वी के श्रीनगर गढ़वाल के वृहद राजनीतिक सम्मेलन में किसने भाग लिया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू और विजय लक्ष्मी पंडित ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत छोड़ो आंदोलन के समय कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? तो देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन जब चला था उस समय कुमाऊं के कमिश्नर कौन थे? एक्टन। इसको ध्यान रखेंगे।